Hello friends, good morning to all of you. Welcome to IAIT smart learn. आज मैं आपको क्लास टेंथ संस्कृत का VVI subjective बताने जा रही हूँ। अगर आप इसे देख लेते हैं तो एग्ज़ाम में बहुत ही अच्छा मार्क्स ला सकते हैं। इसमें सिर्फ जो ज़रूरी प्रश्न है वही है। वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, अलस कथा पाठ के आधार पर बताएं कि आलसी पुरुषों को किसने और क्यों निकाला। जब चारों आलसी आग में घिर जाते हैं तो पहला आलसी बोलता है कि यह कैसा हल्ला है, तो दूसरा आलसी बोलता है शायद घर में आग लगी है। तब तीसरा बोलता है कि कोई धार्मिक आदमी नहीं है जो हमारे ऊपर गीला कपड़ा डाल दे। तब चौथा आदमी बोलता है, अरे वाचाल, कितना बात करेगा, चुप हो जाओ। यह सुनकर सब समझ गए कि यह वास्तविक आलसी है और उन लोगों को बाल पकड़कर बाहर खींच लिया गया। अगला प्रश्न है, संस्कृत साहित्य के संवर्धन में महिलाओं के योगदान का वर्णन करें। उत्तर है, संस्कृत साहित्य लेखिका पाठ में लेखक का मानना है कि पुराने ज़माने से लेकर आज तक महिलाओं ने संस्कृत साहित्य में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। दक्षिण भारत की महिलाओं ने भी महत्वपूर्ण योगदान दिया है। इससे पता चलता है कि संस्कृत साहित्य में महिलाओं का महत्वपूर्ण योगदान है। अगला सवाल है, भारत महिमा पाठ का पांच वाक्यों में परिचय दे। आंसर है, भारत महिमा पाठ में भारत के गौरव के बारे में बताया गया है। भारत देश पुराने ज़माने से अपनी वैभव के लिए प्रसिद्ध है। भारत की धरती देवता भी जन्म लेने के लिए तरसते हैं। भारत देश एकता और अखंडता का प्रतीक है। इस देश में सभी धर्म के लोग मिलजुल कर रहते हैं। अगला प्रश्न है, भारत महिमा पाठ के आधार पर भारत भूमि कैसी है? यहाँ पे आकार छूट गया है।
उत्तर है, भारत भूमि पुत्र वत्सला है। भारत में पवित्र नदियाँ बहती है। यहाँ सभी जाति और धर्म के लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं। भारत का वातावरण शांत और उल्लासमयी है। अगला प्रश्न है, नीति श्लोका पाठ का पांच वाक्यों में परिचय दे या शास्त्रकारा पाठ में किस विषय पर चर्चा की गई है? उत्तर है, शास्त्रकारा पाठ में व्यास जी द्वारा लिखा गया है। महाभारत के शुरू में धृतराष्ट्र ने विदुर जी से सलाह लिया था। विदुर जी ने उन्हें राजनीति के उचित उपदेश दिए थे। इस पाठ में विदुर जी के अमूल्य उपदेश लिखे हुए हैं। अगला प्रश्न है, कर्मवीर कथा पाठ का पांच वाक्यों में परिचय दे या कर्मवीर कथा से हमें क्या शिक्षा मिलती है या कर्मवीर कथा का सारांश लिखे। मतलब ये तीनों प्रश्न के जवाब हैं। कर्मवीर कथा पाठ में पुरुषार्थी की कहानी है। इस कहानी में राम प्रवेश दलित जाति का गरीब व्यक्ति है जो अपनी मेहनत और लगन से उच्च पद को प्राप्त करता है। इस कहानी से युवाओं में आत्मविश्वास और आत्मसम्मान बढ़ता है। ऐसे कर्मवीर हमारे समाज के लिए आदर्श हैं। अगला प्रश्न है, स्वामी दयानंद समाज सुधारक थे, कैसे? पांच वाक्यों में उत्तर दे। उत्तर है, स्वामी दयानंद एक महान समाज सुधारक थे। इन्होंने समाज की कुरीतियाँ को दूर किया और आर्य समाज की स्थापना की। इन्होंने शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए डीएसवी विद्यालय की स्थापना की। इन्होंने विधवा का समर्थन किया और बाल विवाह का विरोध किया। इन्होंने जात पात ऊंच नीच के भेदभाव को खत्म किया। इन सभी बातों से पता चलता है कि स्वामी दयानंद एक महान समाज सुधारक थे। अगला प्रश्न है, नीति श्लोका पाठ के आधार पर नराधम के लक्षण लिखिए। उत्तर है, बिना बोले प्रवेश करने वाला, बिना पूछे बोलने वाला अविश्वासी व्यक्ति नराधम है। ऐसे लोगों से हमेशा दूर रहना चाहिए क्योंकि ऐसे लोग धोखेबाज होते हैं। अगला प्रश्न है, नीति श्लोका पाठ के अनुसार कौन सा तीन वस्तु त्याज्य है या नीति श्लोका पाठ के अनुसार किस तीन वस्तु को त्याग देना चाहिए? उत्तर है, नीति श्लोका पाठ में काम, क्रोध और लोभ को त्यागने के लिए कहा गया है। जो व्यक्ति इसका त्याग नहीं करता है उसका नाश हो जाता है। इसे त्यागने के बाद हम शांतिपूर्वक जीवन बिता सकते हैं। ये तीनों नरक के द्वार है। अगला प्रश्न है, स्वामी दयानंद मूर्ति पूजा के विरोधी कैसे बन गए? उत्तर है, स्वामी दयानंद के घर में शिवरात्रि का पूजा था। रात में उन्होंने देखा कि मूर्ति पर चूहा टहल रहा था। इसके बाद से ही वे मूर्ति पूजा के विरोधी बन गए। इस तरह से मैं आपको संस्कृत का Vvi subjective complete करा दी हूँ। अगर आप इसे याद कर लेते हैं तो एग्ज़ाम में बहुत ही अच्छा मार्क्स ला सकते हैं। मिलते हैं अब अगले वीडियो में।